नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं हूं एडवोकेट मंजीत त्रिपाठी। थोड़ी सी प्रॉब्लम है गले में, उसको थोड़ा सा आप लोग साइड कर दीजिएगा। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि यदि लोन लेने वाला व्यक्ति मर जाता है तो उसके लोन का क्या होता है। यदि किसी व्यक्ति ने कोई भी लोन लिया है, चाहे वो सिक्योर लोन लिया है या फिर अनसिक्योर लोन लिया है। देखिए, अनसिक्योर लोन में तो होता है कि अगर लोनी की डेथ हो जाती है तो उसका जो भी लीगल हेयर होता है उसमें उसको बहुत सारे छूट मिलते हैं और कभी-कभी अकाउंट क्लोज भी हो जाता है। कभी-कभी बैंक पैसे माफ़ भी कर देती है अगर लोन बहुत छोटा है तो। लेकिन बात करें अगर सिक्योर लोन की, अगर प्रॉपर्टी मॉर्गेज है और इसमें लोन लेने वाले व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो इसमें किस प्रकार से उसके उत्तराधिकारी, लीगल हेयर जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं, किस प्रकार से उस लोन को एडजस्ट करेंगे और किस प्रकार से उस लोन को वह भर पाएंगे, या फिर बैंक का क्या लीगल एक्शन होगा अगर वो लोन नहीं भरते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी बात को डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और अंत तक देखिएगा। यह वीडियो आपके बहुत ही काम की होने वाली है यदि आपने या फिर आपके किसी भी रिश्तेदार ने सिक्योर लोन लिया है तो। तो दोस्तों, चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी आप ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी इस चैनल पे कोई भी लोन संबंधित, सरफेसी एक्ट संबंधित या फिर कानून संबंधित कोई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, देर नहीं करते हैं, इस वीडियो को अब शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, मेरे पास बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके एक बात पूछी है और हमेशा पूछते रहते हैं कि सर हमारे पिताजी ने kcc loan लिया था, उनकी डेथ हो चुकी है कोरोना की वजह से। किसी के पिताजी ने secueredloan लिया था, घर को मॉर्गेज करके, किसी ने बिजनेस लोन लिया था, किसी ने होम लोन लिया था, लेकिन लोनी की डेथ हो गई है। तो इसमें जो कॉमन वर्ड है कि अगर लोनी की डेथ हो जाती है, लोन लेने वाले की डेथ हो जाती है, तो उसकी जो लाइबिलिटी होती है किसकी बनती है। अगर उसके घर में उसके बच्चे छोटे हैं या फिर उसकी वाइफ है जो काम नहीं कर पाती है, सोर्स ऑफ इनकम बंद हो चुका है, यानी कि काम कहीं से नहीं पा रहा है, पैसे नहीं आ पा रहे हैं, या फिर अगर उनके बच्चे बड़े हैं, अगर पैसा भरना चाहते हैं तो सहूलियत किस प्रकार से मिलती है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, सबके क्वेश्चन को इंडिविजुअली आंसर करना पॉसिबल नहीं है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सारे प्रश्नों का उत्तर देने जा रहा हूं। तो देखिए, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही आराम से सुनिएगा, इसमें किसी प्रकार की चिंता के विषय नहीं होने वाली है। दोस्तों देखिए, यदि आपके पिताजी ने कोई भी मॉर्गेज लोन लिया है, यानी संपत्ति को गिरवी रख करके कोई भी लोन लिया है, अगर उनकी डेथ हो जाती है तो इसमें किस प्रकार से आप उस लोन को एडजस्ट करेंगे। सबसे पहले तो आप ये देखिएगा कि आपके पिता के नाम से कोई इंश्योरेंस हुआ है कि नहीं, तो आप बैंक से लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट मांग सकते हैं। यदि आपके पिताजी की डेथ हो गई और वह इंश्योरेंस से कवर्ड डेथ है तो वह लोन उस इंश्योरेंस को क्लेम करके ही एडजस्ट हो सकता है। अमूमन होम लोन में यही होता है। यदि कोई इंश्योरेंस नहीं है फिर भी प्रॉपर्टी कोलेट्रल है, यानी कि सिक्योरिटी के रूप में या बंधक के रूप में बैंक के पास गिरवी है, लोन लेने वाले की डेथ हो गई है और उसके बच्चे छोटे हैं, तो इसमें देखिए लोन सीधे उनकी पत्नी के नाम पे ट्रांसफ़र हो सकता है। दूसरी बात यह है कि इसमें उस व्यक्ति की जो लोन है उसके मृत्यु के बाद भी उस लोन में 35% तक बैंक माफ़ कर सकते हैं प्रिंसिपल अमाउंट में। यानी कि अगर बैंक सेटलमेंट करना चाहे तो 35% का डिस्काउंट बैंक दे सकते हैं, क्योंकि उसके घर में किसी प्रकार से कोई भी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, किसी प्रकार से कमाई का जरिया नहीं है और उनका जो घर है वह मात्र एक उनका सहारा है। तो यहाँ पे बैंक ऐसे व्यक्तियों के लोन को 35% तक माफ़ कर देते हैं और वहाँ पे सेटलमेंट हो जाते हैं। तो दोस्तों देखिए, जब लोनी की डेथ होती है तो वह सिक्योर लोन होता है, तो वह लोन उनके उत्तराधिकारियों पे ट्रांसफ़र हो जाता है। इसमें आपको बैंक को सूचना देनी होती है कि हमारे पिताजी की मृत्यु हो गई है, हमारे पिताजी ने लोन लिया था, यह उनका डेथ सर्टिफिकेट है। तो बैंक आपको कहेगा कि हम आपको फिर को अप्लीकेंट बनाते हैं या फिर यह लोन आपके ऊपर ट्रांसफ़र करते हैं और इसके बाद इसकी जो देनदारी होगी वह आपकी होगी। तो इसमें आप कहेंगे कि सर हमें तो बैंक के साथ सेटलमेंट करना है क्योंकि हमारा सोर्स ऑफ इनकम उतना है नहीं, तो बैंक आपके साथ सेटलमेंट करने के लिए भी तैयार हो जाती हैं। कभी-कभी को, कोई बैंक कहता है कि नहीं, हम आपकी प्रॉपर्टी को मॉर्गेज किए हुए हैं तो हम इसको बेच करके पैसा अपना वसूल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत ही सावधानी से फिर काम लेना होगा। यदि बैंक आपको नोटिस भेजती है तेरह दो या तेरह चार की, तो उस तेरह चार की नोटिस के आधार पे आप सीधे हाई कोर्ट मूव कर जाइए। वहाँ पे रिट पिटीशन फाइल करके संविधान में दिए गए आर्टिकल 226 के अंतर्गत वहाँ पे रिट पिटीशन फाइल करके वहाँ पे एक स्टे के लिए आप मांग कर सकते हैं कि सर हमारे पिताजी की मृत्यु हो गई है और हम इसमें चाहते हैं कि हम बैंक के साथ सेटलमेंट करें, लेकिन बैंक बहुत ही गलत तरीके से हमें नोटिस भेज रही है और हमें साजिशन हमारे प्रॉपर्टी को बेचने के लिए वो ऑक्शन कर रहे हैं। तो कृपया इस संदर्भ में बैंक को डायरेक्शन दिया जाए कि वह हमारी संपत्ति को न बेचे, क्योंकि वह संपत्ति हमारा एकमात्र सहारा है, एक छत है, जो कि संविधान में दिए गए अनुच्छेद 21 के अंतर्गत राइट टू शेल्टर यानी कि छत का अधिकार भी हमारा है। तो यहाँ पे आपकी बातों को सुन करके हाई कोर्ट चाहेंगे तो उस पर स्टे दे देंगे और फिर बैंक के साथ आप वहाँ पे सेटलमेंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से लोनी की डेथ होने के बाद वह लोन उनके बच्चों पे ट्रांसफ़र या फिर उनकी पत्नी के नाम पे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। इस केस में अगर वह सिक्योर लोन है तो, अगर अनसिक्योर लोन है तो उसमें कभी-कभी पूरा लोन माफ़ हो जाता है या फिर उसमें से भी सेटलमेंट होता है तो उसमें पैंतालीस परसेंट या फिर पचास परसेंट पे वो सेटलमेंट हो सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपने जाना कि अगर लोनी की डेथ हो जाती है तो लोन को किस प्रकार से सेटल कर सकते हैं और क्या-क्या प्रोसीजर है।
दोस्तों, यदि आपने भी किसी भी बैंक से कोई भी लोन लिया है, सिक्योर लोन लिया है, चाहे अनसिक्योर लोन लिया है, चाहे कोई गाड़ी फाइनेंस कराई है और बैंक की तरफ से आपको परेशान किया जा रहा है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या करें, तो आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर से आप संपर्क कर सकते हैं और घर बैठे ही आप लीगल एडवाइस ले सकते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में जा करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिएगा। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।